जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Mr.Scalper की एक और नई वीडियो में और मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं किस तरीके से हम क्रिप्टोज़ में हम स्ट्रैटेजीज अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों के इस चीज़ को लेकर मेरे पास सवाल आ रहे थे कि भाई आप डेल्टा एक्सचेंज की बात तो कर रहे हो, बट क्या डेल्टा एक्सचेंज में हम लोग कोई स्ट्रैटेजी बिल्ड कर सकते हैं जो हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी में कर सकते हैं, जैसे कि बियर पुट स्प्रेड हो गया, शॉर्ट स्ट्रैंगल हो गया, लॉन्ग स्ट्रैंगल हो गया, ये सारी स्ट्रैटेजीज जो अलग-अलग टाइप की हैं, क्या हम ये सारी स्ट्रैटेजीज जो है वो अप्लाई कर सकते हैं? और तो ये सारी चीज़ें हमें जो है वो देखनी होंगी। तो आज की इस वीडियो में हम लोग वही चीज़ देखने वाले हैं, स्पेशली जो डेल्टा एक्सचेंज में एक फीचर आता है स्ट्रैटेजी बिल्डर का, वो हमें किस तरीके से वो स्ट्रैटेजी बिल्ड करने में हेल्प कर सकता है। और ये जो मैंने स्ट्रैटेजी इस वक्त एक बियर पुट स्प्रेड बना रखा है, 42,000 की मैंने कॉल लॉन्ग करके 40,000 की कॉल बेच के, अ, 42,000 की पुट, अ, लॉन्ग करके और 40,000 की पुट बेच के, तो ये आप किस तरीके से बिल्ड कर सकते हैं, क्या-क्या फीचर्स होंगे, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं लगभग 1000 लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, एक चीज़ तो आपको पक्का पता होगी कि जो Crypto है, Crypto करेंसीज होती हैं, वो एक्सट्रीमली वॉलेटाइल होती हैं। एक्सट्रीमली वॉलेटाइल होने की वजह से जो क्रिप्टोज़ का आईवी होता है वो बहुत हाई होता है compare to Nifty and bank Nifty. यहीं पे अगर आप निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के कॉल एंड पुट्स का प्राइस देखेंगे तो उनका आईवी आपको काफ़ी कम मिलेगा, जो कि लगभग टेन टू ट्वेंटी के आसपास होता है। Max to max event day के ऊपर आपको थर्टी फोर्टी के आसपास जो है वो देखने को मिलता है। बट अगर आप उस चीज़ को कंपेयर करते हैं, अ, Bitcoin के आईवी से, तो वो आपको सेवेंटी एट्टी नाइन्टी परसेंट तक तो जो है वो देखने को मिलता है। इस वजह से नेकेड ऑप्शन बाइंग Bitcoin में या फिर किसी भी, अ, Crypto करेंसी में जो कि ऑप्शन से ट्रेडेबल है, ज़्यादा एडवाइज्ड नहीं है और ज़्यादा करनी भी नहीं चाहिए। रादर देन फ्यूचर आप ट्रेड कर सकते हैं, क्योंकि फ्यूचर में आपको बहुत अच्छा मार्जिन मिलता है। बट Bitcoin में स्ट्रैटेजी बिल्ड करके आप एक अच्छा risk to reward ratio favourable अपना बना सकते हैं और काफ़ी अच्छी जो स्ट्रैटेजीज़ हैं वो इसमें क्रिएट कर सकते हैं। अब वो क्रिएट आपको खुद करनी होंगी तो बहुत आपका you know calculation, अ, क्योंकि इसका प्रीमियम, आईवी, ये सारी चीज़ें अलग-अलग तरीके की चीज़ें होती हैं, तो उसमें आपका सारा टाइम चला जाएगा। तो इसके लिए डेल्टा एक्सचेंज पे आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग फीचर मिलता है और इस फीचर का नाम है स्ट्रैटेजी बिल्डर। आपको कुछ नहीं करना, आप डेल्टा एक्सचेंज के जो मेन, अ, जो आपका पेज है उससे आपको केवल आना है ऑप्शंस के ऊपर, ठीक है। ऑप्शंस के ऊपर आप जैसे ही आएंगे आपको यहाँ पे एक स्ट्रेटेजी बिल्डर का ऑप्शन जो है वो दिखाई देगा। अब स्ट्रेटेजी बिल्डर के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे एक पेज लोड होने में थोड़ा टाइम लगेगा, थोड़ा टाइम दीजिएगा इसे, एक बार के लिए ये आपको पेज लोड होता हुआ दिखाई देगा।
अब ये पेज जब लो लोड हो चुका है, अब यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको जाना है नीचे की साइड में इधर ऐड स्ट्रेटजी में। There are two three options. सबसे पहले आप टेम्पलेट सेव कर सकते हैं, कस्टम स्ट्रेटजी बना सकते हैं, uh, uh, जो है सिंबल जो आप लुकअप कर सकते हैं, अंडरलाइन जो है वो ऐड कर सकते हैं कि Bitcoin पे बनानी है आपको, इथीरियम पे बनानी है, किस चीज़ के ऊपर बनानी है। बट यहाँ पे हम स्ट्रैटेजी ऐड करेंगे। तो ऐड स्ट्रैटेजी पे आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पास इस एरिया में बहुत सारी स्ट्रैटेजीज आ जाएंगी और वहाँ पे लिखा होगा कि स्ट्रैटेजीज बुलिश है या बेयरिश है। अब बुलिश स्ट्रैटेजीज में आप इसमें क्या कर सकते हैं, या तो आप नेकेड कॉल लॉन्ग कर सकते हैं या फिर शॉर्ट कर सकते हैं पुट को, शॉर्ट पुट स्प्रेड बना सकते हैं, लॉन्ग कॉल स्प्रेड बना सकते हैं और covered call strategies, covered strangle, covered straddle, ये सारी चीज़ें आप जो है वो कर सकते हैं। यहीं पे अगर आपको बेयरिश स्ट्रेटजीज बनानी है तो लॉन्ग पुट हो गया, कॉल को आप शॉर्ट कर सकते हैं नेकेड, या फिर लॉन्ग पुट स्प्रेड हो गया, कवर्ड पुट हो गया, कवर्ड स्ट्रैंगल, कवर्ड स्ट्रैडल, ये सारी चीज़ें आप बेयरिश स्ट्रेटजीज और जो है अलग-अलग टाइप की न्यूट्रल स्ट्रेटजीज भी आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। आपको क्या करना है, सिंपली जैसे मेरे को बुलिश स्ट्रेटजीज यहाँ पे बनानी है तो मैं क्या करूँगा, कवर्ड कॉल यहाँ पे स्ट्रेटजीज क्लिक करूँगा और उसके बाद उसे डायरेक्ट अप्लाई कर दूंगा। डायरेक्ट अप्लाई होने के बाद आप देख रहे हैं स्ट्रेटजी जो है यहाँ पे अप्लाई होनी जो है वो एक बार के लिए शुरू हो जाएगी और नीचे की साइड आप देख सकते हैं आपका जो है यहाँ पे पे ऑफ वगैरह जो है सारी चीज़ें यहाँ पे दिख रही हैं। तो मान लीजिए मैं कवर्ड कॉल पे हूँ तो इस स्ट्रेटजीज़ को मैं अभी के लिए स्क्वायर ऑफ कर देता हूँ, ठीक है। तो एक बार के लिए हम थोड़ा टाइम देते हैं स्ट्रेटजी स्क्वायर ऑफ होने में। तो यहाँ पे अभी हमें क्या दिख रहा है कि यहाँ पे कवर्ड कॉल स्ट्रेटजी अपनी बनी हुई है। कवर्ड कॉल स्ट्रेटजी अपनी बनी हुई है तो इसमें हम क्या देखेंगे, पे ऑफ चार्ट के आपको पता कैसे चलेगा आपको प्रॉफिट कहाँ पे होगा। तो पे ऑफ चार्ट के ऊपर अगर हम आते हैं तो यहाँ पे आपको क्लियरली जो है वो दिखाई देना शुरू हो जाएगा इस तरीके से कि प्राइस जो स्पॉट का है वो अगर 43,000 के आसपास जाएगा तो आपको जो प्रॉफिट है वो कितना होगा, और प्राइस अगर 41,000 के आसपास जाएगा तो आपको कितना प्रॉफिट होगा, कितना थीटा, गामा, वेगा, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो ये बहुत आसान कर देता है आप लोगों के लिए स्ट्रेटजीज़ को बिल्ड करना और ये एक बहुत अच्छा फीचर मेरे को डेल्टा एक्सचेंज का लगा, बाकी एक्सचेंज से अलग, जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। और दोस्तों हाँ, वीडियो ख़त्म करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक डेल्टा एक्सचेंज में अकाउंट ओपन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ओपन करने के बाद जो भी अकाउंट ओपन हमारे लिंक के थ्रू करता है उसे 15% डिस्काउंट जो है वो देखने को मिलता है। तो वो चीज़ आप जो है वो उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।